Good evening everyone. आज चार बजे की क्लास में macaulays minute, कल ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि आज हम करेंगे Macaulay's minute 1835। So Macaulay's minute बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट एक्चुअली में एजुकेशन का पार्ट है जो हमें जानना जरूरी है एंड हर एक यूनिवर्सिटी में macaulays minute जरूर पूछता है। एक तरह से आप बोल सकते हो कि ब्रिटिशर्स के टाइम में ये जो आया था, इंग्लिश को जो उसका बेस दिया या फिर इंग्लिश को बोलते हैं ना हाईलाइट करने वाला जो है, ये एक तरह का मेका है, एक तरह का जो आप बोल सकते हैं विवरण पत्र है जो कि ब्रिटिशर्स के टाइम में जारी किया गया था। Good evening Ashish. सो ये जानना और ये किस तरह से हुआ, क्यों हुआ, सभी एकदम स्टोरी की तरह हम जानेंगे ताकि ये आ, हमें ऐसा ना लगे कि भाई हम कुछ लर्न कर रहे हैं, हमारे दिमाग में कुछ रटने वाला चीज़ चल रहा है। जब इसको स्टोरी की तरह अपने दिमाग में बैठा लोगे तो ये कभी नहीं भूलोगे, ये तो मैं एश्योर करती हूँ आपको। और ये हंड्रेड परसेंट परसेंट जो है आने वाला ही क्वेश्चन है। Good evening Namrata, Navneet, good good evening. 84 आया है percentage. Good evening Santosh, Devansh good evening. Ma'am practical में जो वाइवा में पूछा वही बता दिया, मार्क्स अच्छा मिलेगा क्या? हाँ जी बिल्कुल मिलेगा, वो तो फिक्स रहता है, वो उसमें कुछ ज़्यादा ये नहीं करेगा। अच्छा, फ़र्स्ट ईयर अवध यूनिवर्सिटी 84 आया, बहुत अच्छी बात है नवनीत, कांग्रेट्स। अवध यूनिवर्सिटी में थोड़ा सा मार्क्स लाना है, प्रॉब्लम होता है, लेकिन एक चीज़ है कि उन लोगों को, अवध यूनिवर्सिटी वाले को भी पता है कि सिलेबस थोड़ा सा टफ है, तो प्रैक्टिकल में अच्छा मार्क्स देते हैं। प्रैक्टिकल में जैसे कि अगर ट्वेंटी का है तो ट्वेंटी में नाइनटीन, ट्वेंटी ऐसे करके दे देते हैं, तो प्रैक्टिकल में उसमें मार्क्स अच्छे मिल जाते हैं। चलिए स्टार्ट करें क्लास को। तो आप लोगों का ये जो पार्ट है ये अब नवनीत, जैसे कि आप लोग आ, आ गए अब second year, Awadh second year में, तो ये आप लोग को कंटेम्प्रेरी पढ़ना है। macaulays minute जो है हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है अवध में, तो ये आप लोगों के लिए है, सो इसको अच्छे से कर लेना। Thank you. हाँ, अच्छा लग रहा है ये सुन करके कि हाँ मैम क्लास की वजह से मुझे मतलब इस बार वर्थ it हुआ है पूरी तरीके से क्लास, सभी क्लासेस।
हाँ जी, ये आगरा वाले भी करेंगे, ये आगरा वालों के लिए भी है प्रभा। नहीं मतलब ये जो चार बजे का क्लास होता है वो पर्टिकुलरली किसी यूनिवर्सिटी के लिए नहीं होता, ये सभी यूनिवर्सिटी को मिक्स करके मैं बनाती हूँ एक सिलेबस, जो childhood, contemporary learning and teaching, इन तीन पेपर को करवाया जाता है। तो ये सभी यूनिवर्सिटीज़ को कवर किया जाता है। इसमें कुछ एक्स्ट्रा चैप्टर्स भी हो जाएंगे अगर आगरा यूनिवर्सिटी की तरफ से देखोगे तो, अगर आप हरियाणा की तरफ से देखोगे तो भी एक्स्ट्रा हो जाएंगे, तो सब मिक्सअप रहता है ये। लेकिन ये तो है macaulays minute, ये कंटेम्प्रेरी का फिक्स चैप्टर है जो कि हर जगह पे पूछा जाता है, हर जगह पे। Thank you so much Navneet, means a lot, thank you. चलो स्टार्ट कर लें macaulays minute को। सो, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों के, के बारे में आ, लेकर के चलना। नीचे में आपको इंग्लिश में दिया हुआ है तो इंग्लिश में इंग्लिश वाले स्टूडेंट देख लेना। आ, वैसे इसको स्टोरी की तरह दिमाग में बैठाओ क्योंकि हिस्ट्री है तो हिस्ट्री से बहुत लोगों को डर भी लगता है, लेकिन डरने की जरूरत नहीं है। एक स्टोरी बना लो जैसे कि मम्मी दादा दादी लोग जो स्टोरी सुनाते थे वैसा। देखो हुआ क्या है एकदम आ, ये मैं समझ लो, अठारह सौ तेरह एटीन थर्टीन में जो है आ, हम लोगों का ये आ, एक चार्टर एक्ट आया, एक एक्ट दिया गया। उस एक्ट में बोला गया है आ, कुछ ऐसे प्रावधान बनाए गए, कुछ ऐसे प्रोविजन बनाए गए जि, जिसकी वजह से जो है पूरा पूरे देश में दो गुट बन गया, दो ग्रुप बन गया। एक ग्रुप का नाम है प्राच्य और दूसरे का नाम था पाश्चात्य, जिसको जिसमें कि इंडिया को, इंडियन लैंग्वेज को सपोर्ट करने वाले कुछ लोग थे और कुछ इंग्लिश लैंग्वेज को सपोर्ट करने वाले थे। तो ये दो ग्रुप इस तरह से बना। ये ऐसा लगा कि छोटा मोटा जैसे प्रॉब्लम ये पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में होते रहता है वैसा हुआ, लेकिन नहीं, इसमें ये जो है मामला बहुत ज़्यादा तूल पकड़ लिया और देश में बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेकर के प्रॉब्लम होने लगी। उस समय ब्रिटिशर्स ही हमारे ऊपर राज कर रहे थे तो उन लोगों को प्रॉब्लम होने लगी अपना शासन चलाने में। तो इतना ये ये प्रॉब्लम उन लोगों के लिए इस तरह से घाव बन गया कि वो फिर वहाँ पे आया, एंट्री हुआ हमारे लॉर्ड मैकाले का। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, इस ये प्रॉब्लम प्राच्य और पाश्चात्य विवाद जो हुआ, Indian language and foreign language के बीच में जो विवाद हुआ, जो दो ग्रुप बना था, उसी को सॉल्व करने के लिए जो है इनको एंट्री दी गई और ये पूरा प्रॉब्लम जो है दे दिया गया इनको कि भैया अब लो तुम ही संभालो इसको। तो इन्होंने ही जो है इस पर रिसर्च किया और इस मामले को समझा और मामले को समझने के बाद इन्होंने अपना विवरण पत्र दिया, मतलब कि सुझाव दिए कि इसमें क्या क्या किया जा सकता है और क्या करना चाहिए, यही मांगा गया था। मांगने वाले विलियम उस समय विलियम बेंटिक थे और ये देने वाले भाई साहब हमारे लॉर्ड मैकाले थे। तो इन लोग इन्होंने जो है अपना पूरा विवरण पत्र, इसी को जो है macaulays minute के नाम से जाना जाता है। जो विवरण पत्र है उसको मिनट्स के नाम से जाना जाता है और मैकाले तो नाम ही है लॉर्ड मैकाले का। ये 1835 में दिया गया है, ठीक है। ये स्टोरी है। अब हम इसमें समझते हैं कि उन्होंने किस तरह का अपना सुझाव दिया है, ठीक है। बट इस स्टोरी को इसी तरह से याद रखना। अब ये क्वेश्चन पूछा कैसे कैसे जाता है, तो देखो ये दो तीन तरीके से ये क्वेश्चन आता है। मैकाले भारतीय शिक्षा का पथ पथ प्रदर्शक है, समीक्षा कीजिए, ठीक है, एक क्वेश्चन ये। दूसरा क्वेश्चन आता है, मैकाले के विवरण पत्र ने भारत में शिक्षा के इतिहास में एक नई दिशा प्रदान की है, आलोचना कीजिए। एक समीक्षा कीजिए, इवैल्यूएशन करने के लिए बोलता है, और एक आलोचना क्रिटिसाइज करने के लिए बोलता है, ठीक है। दो, और एक तो सिंपल वे में पूछ देगा कि मैकाले भारतीय मैकाले क्या, मैकाले का विवरण पत्र क्या है, उसे एक्सप्लेन कीजिए या वर्णन कीजिए सिंपल वे में। तो ये दोनों या तीनों तरीके से किसी भी तरीके से अगर पूछेगा तो आपको आंसर यही लिखना है, समझ में आया? Same same to same answer लिखना है। Thank you so much Navneet, मुझ, मुझे भी बहुत ज़्यादा ये uh, सुनकर के अच्छा लगा कि 84% अच्छा, बहुत ही अच्छा है। अब सेकेंड ईयर में आप लोग ऐसा टारगेट लेकर के चलना कि 90 को टच ही कर लेना है। सेकेंड ईयर में मार्क्स अवध का और अच्छा आता है क्योंकि उसमें प्रैक्टिकल थोड़े ज़्यादा ही हैं और उसमें आपको मार्क्स अच्छे मिल जाएंगे। तो अवध का अब आपका 84 हो गया है, यहाँ पे 80 को टच कर गए हो, तो इधर में आप टारगेट रखना कि 92, 93 इसमें आ जाए, तो कंबाइंड जो आपका परसेंटेज बने वो 88, 89 या फिर 90 बन ही जाए, टच कर जाए। 90 को टारगेट लेकर के चलना अब एकदम, ठीक है। एंड ऑल द बेस्ट, अच्छे से प्रिपरेशन करना। Good evening Soni, good evening Durga, Vijayanti, good evening, thank you. चलो, अच्छा लगता है कि जब स्टूडेंट्स को, मतलब अब मेहनत, ये जो हार्डवर्क होता है एक तरफ से होता नहीं, सिर्फ मेरी तरफ से तो है नहीं, आपकी भी तरफ से था, तो दोनों के हार्डवर्क को का जो वर्थ इट होता है, यही परसेंटेज ही हम लोग को देखने को मिलता है, मेहनत देखने को मिलता है, अच्छा लगता है, एक बूस्टअप आता है और काम करने का मन करता है। गवर्नमेंट में कैसे बनेगा मैम, क्या भाई नीतू? चलिए ये सारे क्वेश्चन हम लोग लास्ट में देख लेते हैं। ये macaulays minute बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज इस पे फोकस करो। और मैं नहीं चाहती हूँ, क्योंकि देखो इसको अगर छोड़ दोगे ना तो फिर आपके लिए हिस्ट्री बन जाएगा और हिस्ट्री को आप बिल्कुल नहीं अच्छे से कर पाओगे, हेडक बन जाएगा आपके लिए macaulays minute. तो इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर उसके बाद लास्ट में हम लोग क्वेश्चन आंसर देखेंगे। पाँच मिनट के लिए तो हम लोग डेली देखते हैं, तो उसी तरह से, ठीक है नीतू? चलो thank you.
चलिए, अभी तो ये आपने स्टोरी सुन ली कि मैकाले की एंट्री जो है ये कैसे हुई और कैसे इनको विवरण पत्र बनाने के लिए किया दिया गया। अब थोड़ा सा और हम लोग इसमें चलते हैं। जिस समय भारतीय शिक्षा को लेकर प्राच्य और पाश्चात्य विवाद चल का उग्र रूप धारण कर रही थी, उसी समय लॉर्ड मैकाले 10 जून 1834 ईस्वी को गवर्नर जनरल की काउंसिल के कानूनी सदस्य के रूप में भारत आया। भारत में इसकी एंट्री कब हुई थी? टेंथ ऑफ जून 1834। उस समय तक प्राच्य और पाश्चात्य विवाद उग्र रूप धारण कर चुका था। फिर उसके बाद 1833 के आज्ञा पत्र के अनुसार गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक कानूनी सदस्य की वृद्धि की बात कही गई थी तथा लॉर्ड मैकाले इसी पद पर नियुक्त किया गया। वह स्वयं अंग्रेजी का विद्वान, लॉर्ड मैकाले क्या था? अंग्रेजी का एक विद्वान था, लिटरेचर, इंग्लिश लिटरेचर का बहुत बड़ा विद्वान था, बहुत ज्ञाता था इंग्लिश को लेकर के, इसीलिए हर जगह पे जो है इंग्लिश इंग्लिश को लेकर के वो घूमते रहता था। सफल लेखक एवं अच्छा व्याख्यानदाता था, इसलिए कानूनी सदस्य के रूप में भारत में आते ही उसी समय governor general Lord William Bentinck, उसमें जो गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड जनरल जो थे विलियम बेंटिक द्वारा बंगाल की लोक शिक्षा बंगाल की लोक शिक्षा समिति का प्रधान नियुक्त कर दिया गया। उसको कहाँ का? बंगाल का, ठीक है, बंगाल का जो है उसको प्रधान नियुक्त कर दिया गया। क्योंकि बेंटिक का विश्वास था कि मैकाले जैसा प्रकांड विद्वान ही इस विवाद को समाप्त कर सकता है, क्योंकि ये विवाद इतना ज्यादा फैल चुका था, ये प्राच्य और पाश्चात्य, ये एक्चुअली में विलियम बेंटिक के लिए जो है सिरदर्द बन गया था। और इस सिरदर्द को हटाने के लिए उसको ऐसा लगा कि भाई ये जो है मैकाले यही कुछ कर सकता है, तो उन्होंने जो है वहां का प्रधान तो बना दिया बंगाल की शिक्षा समिति का। अब उन्होंने यानी कि विलियम बेंटिक ने बनाया तो उसको भी तो कुछ लेना चाहिए, गिव एंड टेक वाला रिश्ता था वो। तो उसने बोला कि आपको दो चीजों का काम करना है, दो पॉइंट्स पे जो है अपने सजेशन देने हैं मुझे और रिटर्न में देने हैं, इसीलिए ये विवरण पत्र है, रिटर्न में देने हैं। क्या सजेशन था? सबसे पहला था कि पहली राय यह है कि एक लाख रुपए की धनराशि प्राच्य शिक्षाओं के अलावा और भी किसी प्रकार का खर्च की जा सकती है। यहाँ पे प्रॉब्लम जो प्राच्य और पाश्चात्य में हुआ था वो एक लाख रुपए धनराशि को लेकर के हुआ। ये एक लाख की रन, एक लाख रुपए की जो धनराशि थी आ, उन लोगों ने, ब्रिटिशर्स ने बोला था कि शिक्षा पे हम खर्च करेंगे, लेकिन शिक्षा में भी उस एजुकेशन पे वो खर्च कर रहे थे जो इंग्लिश मीडियम का एजुकेशन दिया जाए उस पे था। फिर वो विद्वानों की बात करते थे तो विद्वान उनको मानते थे जिनको इंग्लिश का नॉलेज था, इंग्लिश लिटरेचर के जो नॉलेजेबल थे उनको जो है विद्वान में काउंट करते थे।
हिंदी ज्ञाता या फिर अरबी ज्ञाता या फिर संस्कृत के जो जानने वाले जानकार लोग हैं उनको वो विद्वान में काउंट ही नहीं करते थे। तो उन्होंने एक लाख रुपए तो निकाल दी कि भैया ये जो है हम शिक्षा पे खर्च करेंगे, लेकिन शिक्षा का डेफिनेशन, एजुकेशन का डेफिनेशन भी वही दे रहे थे और विद्वानों का, इंटेलेक्चुअल का भी डेफिनेशन वही दे रहे थे। तो इसी बात पे जो है प्राच्य वालों ने उंगली उठाई थी कि हम जो हिंदी साहित्य के जानने वाले हैं, जो संस्कृत साहित्य के जानने वाले हैं, जो अरबी साहित्य के जानने वाले हैं, वो लोग भी विद्वान होते हैं, तो उनके मतलब उस कल्चर को, उस साहित्य को आगे बढ़ाने के लिए क्यों कुछ नहीं किया जाएगा, वो एक लाख का उस पर क्यों नहीं खर्च होगा। तो ये चीजों पे जो है एक लाख रुपए को लेकर के प्रॉब्लम आई थी। तो उसी पर विलियम बेंटिक ने इनसे एक इनसे सजेशन मांगा था इस पॉइंट पे कि जो एक लाख रुपए के है वो किस तरह से खर्च की जाए शिक्षा पर, ये बताओ। और दूसरा जो था उन्होंने बोला था, दूसरी राय मांगी थी कि सन 1813 के आज्ञा पत्र की शिक्षा विषयक धारा की वास्तविक व्याख्या क्या है। मतलब कि 1813 में जो आज्ञा पत्र निकला था, प्रॉब्लम एक्चुअली वहीं से स्टार्ट हुई थी। एक लाख रुपए वाला प्रॉब्लम उसी में था, उसी आज्ञा पत्र में था। और दूसरा प्रॉब्लम था कि जो एजुकेशन का माध्यम होगा, जो मीडियम होगा, उस इंग्लिश को किया जा रहा था, इंग्लिश मीडियम को। एक्चुअली इनका ठीक है, एजुकेशन को तो ये चाहते थे कि बढ़ावा दिया जाए, लेकिन इसके पीछे इनका रीजन कुछ और था। इनका रीजन क्या था, ब्रिटिशर्स का रीजन क्या था एजुकेशन, क्या वो इंडियन को एजुकेट करना चाहते थे, क्या वो चाहते थे कि भारतीय लोग जो है शिक्षित हो जाए और हमारे बराबरी में आकर के बैठे? नहीं, बिल्कुल नहीं। उनके पीछे रीजन ये था कि ब्रिटिशर्स को अपने छोटे मोटे काम करने के लिए, जो क्लर्कियल काम होते हैं, मैनेजर का काम होता है, ये सब काम करने के लिए इंग्लैंड से ही लोग बुलाने पड़ते थे, क्योंकि उनका सारा काम होता किसमें था, इंग्लिश लैंग्वेज में। तो ये जो है इंडिया के लोग तो कर नहीं पा रहे थे, और इंडियन जो है हिंदी के जानते थे, हिंदी संस्कृत के जान जानकार थे वो लोग। तो इसलिए ये लोग सोचे कि क्यों ना एजुकेशन सिस्टम ही हम लोग जो है इंग्लिश में कर देते हैं, जिससे कि यहाँ से जो लोग पढ़ करके निकलेंगे उन्हीं से हम ये सारा काम अपना करवाएंगे और हमें जो है इंग्लैंड से, ब्रिटेन से जो है एम्प्लॉय मंगवाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि एम्प्लॉय जो है इंग्लैंड या ब्रिटेन से जब जाते थे तो उनका खर्च ज्यादा हो जाता था, वो एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव हो जाते थे इन लोगों के लिए। और जब इंडिया से ही उठा करके काम करवाते तो उतने एक्सपेंसिव नहीं होते। तो यही सोच करके इंग्लिश को जो है ये मीडियम बनाया जा रहा था और इंडियन को एजुकेशन दी जा रही थी। ये 1813 के आज्ञा पत्र में ये सारी चीजें सोच करके ये एक तरह से अनाउंसमेंट किया गया। लेकिन इंडियन को लग गया इसमें प्रॉब्लम कि हमारे देश में आकर के तुम हमारे देश में रह रहे हो और हमारी कल्चर को, हमारी ही लैंग्वेज को, हमारे ही साहित्य को तुम बेकार और फालतू बोल रहे हो और फिर उसके बाद बोल रहे हो कि इंग्लिश में होना चाहिए, तो ये तो बिल्कुल नहीं। इसी बात पे बवाल उठा था। तो यहाँ पे दूसरा जो क्वेश्चन विलियम बेंटिक ने किया इनसे मैकाले से, वो ये बोला कि भाई तुम ये बताओ कि जो इंग्लिश जो मीडियम होना चाहिए एजुकेशन का, शिक्षा का जो मीडियम होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, क्योंकि 1813 के आज्ञा पत्र में तो ये दे दिया गया है कि मीडियम जो है इंग्लिश हो, तो आप बताओ कि कौन सा होना चाहिए, वास्तविक क्या होना चाहिए, एक्सप्लेन करके बताओ। तो ये दो क्वेश्चन जो है उन पे डाला गया, किस पे, मैकाले पे। अब मैकाले है था एकदम चतुर, जो आप बोल सकते हो कि इंग्लिश लिटरेचर का ज्ञाता था, वर्ड्स पे उसको कमांड थे, लैंग्वेज को जानता था किस तरह से यूज करना है, वोकेबुलरीज उसके पास सफिशिएंट थी, तो उसने इसको अच्छी तरीके से यूज किया। अब इसका क्या सजेशन आया होगा, चलो देखते हैं अब उसको कि इसने सजेशन क्या दिया होगा। ये दो काम जो है विलियम बेंटिक ने सौंप दिया मैकाले को। अब इसके बाद मैकाले ने क्या किया, लॉर्ड मैकाले से न तो देश के लिए कोई शिक्षा नीति ही स्पष्ट करने के लिए कहा गया और न उसने शिक्षा समिति की बैठकों में ही भाग लिया। लॉर्ड मैकाले को जिम्मेवारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी बस ये दो का, कामों के लिए दी गई, अदरवाइज वो कुछ भी काम नहीं करता था, ना ही शिक्षा समिति में जाता था, ना ही जो है वहां के कोई भी मीटिंग को अटेंड करता था, क्योंकि वो स्वयं नहीं चाहता था कि उसके आ, कानूनी सदस्य होने में किसी को कोई आपत्ति हो। लेकिन 6 फरवरी यानी 6 फरवरी 1835 को उसने जो विवरण पत्र गवर्नर जनरल की काउंसिल के सामने पेश किया वही उसकी शिक्षा संबंधी योजना है। अब उसने अपना विवरण पत्र जो है पेश कर दिया किसके सामने, मैकाले, ये बेंटिक के सामने, विलियम बेंटिक के सामने। अब क्या था उसमें देखो, उसने क्या क्या उसमें वर्णन किया था, यही क्वेश्चन अलग से पूछता है। मैकाले के विवरण पत्र की मुख्य बातें क्या थी, यानी उसका सजेशन क्या था, रिकमेंडेशन उसने क्या दिया था। सबसे पहला पॉइंट उसने क्या रखा, अंग्रेजी। थोड़ा सा यहाँ पे हम कलर चेंज करते हैं। सबसे पहला पॉइंट उसने रखा इंग्लिश को। जो मीडियम होना चाहिए एजुकेशन का वो क्या होना चाहिए, बेंटिक ने पूछा था, तो इसने क्या आंसर किया है, अंग्रेजी का समर्थन और इसका गुणगान। सबसे पहले तो अपने विवरण पत्र में वो इंग्लिश का पूरी तरीके से आप बोल सकते हो कि उस पे जो गाथा लिखा जाता है वो लिख करके दिया कि इंग्लिश कितना महान सब्जेक्ट है और इंग्लिश एक सब्जेक्ट ही नहीं है, इतना महान साहित्य है जो हर किसी को जानना चाहिए अगर वो एजुकेटेड है तो। मैकाले ने अपने विवरण पत्र में प्राच्य साहित्य और शिक्षा का खंडन किया। प्राच्य का मतलब इंडियन, इंडियन एजुकेशन को और इंडियन लिटरेचर को जो है उसका पूरी तरीके से खंडन किया तथा अंग्रेजी के माध्यम से पाश्चात्य साहित्य और विद्वानों का जो है समर्थन किया। जो पहला पॉइंट उसने दिया इंडियन लिटरेचर को पूरी तरीके से बेकार, फालतू और भी बहुत सारे वर्ड्स उसने यूज किए थे, तो वो बोला। और इंडियन एजुकेशन को भी बेकार और फालतू बोला। उसने जो बोला कि मीडियम जो होना चाहिए एजुकेशन का वो इंग्लिश होना चाहिए, अंग्रेजी के माध्यम से होना चाहिए, और पाश्चात्य साहित्य यानी कि वेस्टर्न लिटरेचर को ही पढ़ाया जाना चाहिए, और वही विद्वान होंगे जो इसको समर समर्थन करते होंगे या फिर इसको जानते होंगे। अब देखो एक एक पॉइंट उसने क्या क्या यूज किया है। पहला बोला है साहित्य शब्द का अभिप्राय यानी कि लिटरेचर का मीनिंग, क्योंकि वो लिटरेचर का ज्ञाता था तो वो जानता था कि वर्ड के साथ कैसे खेलना है, तो उसने क्या किया, लिटरेचर शब्द का जो है मतलब बताया। लॉर्ड मैकाले ने सबसे पहले 1813 में आज्ञा पत्र में दिए गए साहित्य शब्द की व्याख्या की और उसका कहना कि साहित्य शब्द से अभिप्राय संस्कृत, अरबी, फारसी के साहित्य से न होकर, उसने क्लियरली लिटरेचर का ही डेफिनेशन चेंज कर दिया। मतलब सोचो कि कितना वो ये था विद्वान था कि उसने जो है पूरी तरीके से लिटरेचर का डेफिनेशन चेंज कर दिया। उसने बोला लिटरेचर का मतलब जो है संस्कृत, अरबी, फारसी के साहित्य से नहीं है, बिल्कुल नहीं, ये तो साहित्य ही नहीं है, उसके अकॉर्डिंग ये सब तो साहित्य ही नहीं है, ना होकर अंग्रेजी साहित्य से है। अंग्रेजी साहित्य यानी इंग्लिश लिटरेचर पे ही ज्यादा उसने फोकस किया। दूसरा उसने बोला भारतीय विद्वान कौन है, इंडियन जो आप बोल सकते हो लर्न मैन या इंटेलेक्चुअल जो आप हम बोलते हैं वो कौन है। लॉर्ड मैकाले ने 1813 के आज्ञा पत्र में उल्लेखित भारतीय विद्वान शब्द को स्पष्ट करते हुए कहा कि भारतीय विद्वान से तात्पर्य ऐसे विद्वान से है। सुनो, अभी इंडियन जो इंटेलेक्चुअल पीपल हैं, विद्वान जो है भारतीय विद्वान, वो विद्वान कहलाएंगे जो लॉक के दर्शन यानी लॉक जो वेस्टर्न है, आप उनके बारे में जानते ही होंगे, तो लॉक की जो फिलॉसफी है, मिल्टन की कविता है, अर्थात उसकी दृष्टि में भारतीयों का अंग्रेजी साहित्य तथा दर्शन में गहन अध्ययन होना चाहिए। इनके अकॉर्डिंग भारतीय विद्वान वही कहलाएंगे जिनको लॉक के फिलॉसफी के बारे में जानते हैं, वहां के दर्शन के बारे में, लॉक के दर्शन के बारे में जानते हैं, जो मिल्टन की कविताओं के बारे में जानते हैं, वो वही विद्वान कहलाएंगे। उसकी दृष्टि में भारतीय भारतीयों का अंग्रेजी साहित्य तथा दर्शन में गहन अध्ययन होना चाहिए। इसके अकॉर्डिंग भारतीय विद्वान वही कहलाएंगे जिनको जो है अंग्रेज, आप अंग्रेजी बोलो या फिर फॉरेन बोलो, उनके लिटरेचर में साहित्य के बारे में ज्ञान होगा, फिलॉसफी के बारे में ज्ञान होगा, उन्हीं को जो है भारतीय विद्वान कहा जाएगा।
साथ ही उसने यह भी लिखा कि भारतीय विद्वान, मुसलमान, मौलवी एवं संस्कृत के पंडितों के अतिरिक्त अंग्रेजी भाषा और साहित्य के पंडित को भी भारतीय विद्वान की गणना में शामिल किया जा सकता है। तो यहाँ पे उसने दोनों डेफिनेशन दे करके खत्म कर दिया ही बात को कि लिटरेचर का मीनिंग ही अलग हो गया, भारतीय विद्वान भी वही कहलाएंगे जिनको इंग्लिश लिटरेचर और इंग्लिश फिलोसफी के बारे में, में जो है जानकारी होगी। अगर जाहिर सी बात है कि उनको नहीं होगी तो वो नहीं भारतीय, तो, तो फिर उनको भारतीय विद्वान नहीं कहा जाएगा। नेक्स्ट हमारा था शिक्षा का माध्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया कि भाई मीडियम ऑफ एजुकेशन क्या होना चाहिए, एजुकेशन का किस भाषा में जो है दी जानी चाहिए। तो लॉर्ड मैकाले का और सुनो। लॉर्ड मैकाले ने अपने विवरण पत्र में शिक्षा के माध्यम के संबंध में भी विस्तार से के साथ विचार किया। उसने शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी को ही स्वीकार किया। उसने क्लियरली बोल दिया कि जो मीडियम ऑफ एजुकेशन होना चाहिए, जिस लैंग्वेज के थ्रू जो है एजुकेशन दिया जाना चाहिए, वो इंग्लिश ही होना चाहिए। इंग्लिश के बारे में और बहुत ज़्यादा गुणगान किया था, एक दो मैं बता देती, वैसे यहाँ पे आप पढ़ोगे तो ये पूरा एक्सप्लेनेशन उसी बारे में है। तो उसने और गुणगान करते हुए एक दो जो है संज्ञा भी यूज किया था। उसने ये बोला कि जो पूरा इंडियन, जो पूरी भारतीय संस्कृत का हो, अरबी हो, फारसी हो, इन सभी के जो साहित्य है, इतना साहित्य तो अंग्रेजी का, इंग्लिश का एक जो है लाइब्रेरी के एक अलमारी में, अलमीरा में ही भर, अलमीरा में पूरा है। मतलब कि इंग्लिश लिटरेचर जो है इतना ज़्यादा व्यापक है कि उसके एक रत्ती भर में भी जो है इंडियन लिटरेचर, जिसमें कि अरबी, फारसी, संस्कृत सब आता है, वो नहीं है। इस तरह से जो है वो इंसल्ट किया था आ, हमारे लिटरेचर को, हमारे विद्वानों को, हमारे एजुकेशन को, सबको पूरी तरीके से बर्बाद कर चुका था। ये किया किसने? तो है लॉर्ड मैकाले ने। तो इस तरह से उसने अपना विवरण पत्र दिया। इसमें नेक्स्ट पॉइंट उसने अंग्रेजी भाषा की प्रशंसा बहुत ज्यादा ही की। मैकाले ने अंग्रेजी भाषा की प्रशंसा में बहुत कुछ कहा। उन्हीं के शब्दों में वह भाषा पा, पाश्चात्य भाषाओं में एक है, वह सर्वश्रेष्ठ है, इंग्लिश को सर्वश्रेष्ठ बताया है। जो इस भाषा को जानता है वही सुगमता पूर्वक उस विशाल ज्ञान भंडार को प्राप्त कर सकता है। उसने बोला कि जो इंग्लिश को जानेगा उसी को जो है नॉलेज मिल पाएगा, अदरवाइज नॉलेज नहीं मिलेगा। और फिर बोला कि विश्व की सबसे बुद्धिमान जातियों ने रचा है, क्योंकि इंग्लिश को बनाने वाले जो लोग हैं बहुत ही बुद्धिमान थे, उन्होंने रचा है, इसलिए अंग्रेजी भाषा ही सर्वश्रेष्ठ एंड the best है, ये बात उसने बोली। अब इसके बाद अंग्रेजी भाषा और साहित्य के पक्ष में तर्क देते हुए और भी बोला, अंग्रेजी शासक की भाषा है, मतलब उसका कहना था कि अभी जो शासक कर रहे हैं, शासन कर रहे हैं ब्रिटिशर्स, ये उनकी भाषा है, तो ये उनकी भाषा है तो ये उच्च वर्ग के भारतीयों द्वारा भी बोली जाती है, तो ये क्लियर है कि इसी भाषा में जो है एजुकेशन मिलना चाहिए, क्योंकि अभी आपके ऊपर जो राज कर रहा है ये उसकी भाषा है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है पूरा चलेगा। पहला। दूसरा दूसरा इसने बोला यह भी संभव है कि पूर्वीय समुद्रों में अंग्रेजी व्यापार की भी भाषा बन जाए। उसने ये भी बोला कि इंग्लिश इतना ज़्यादा बोल सकते हो कि फेमस लैंग्वेज है कि ये कुछ दिनों में ऐसा होगा कि हर जगह पे बिजनेस करने के लिए भी सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश का ही यूज किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका में उन्नतिशील यूरोप भी अंग्रेज भाषा को ही व्यवहार में लाते हैं। जिस प्रकार यूनानी और लैटिन भाषाओं से इंग्लैंड ने पुनरुत्थान हुआ था, उसी प्रकार अंग्रेजी का प्रयोग भारत में भी होगा। तो इस तरह से इसने इंग्लिश का एक तरह से पूरी तरीके से गुणगान किया। फिर बोला कि अंग्रेजी संहिता बनाने का प्रस्ताव, इसने ये भी रखा कि अंग्रेजी के लिए जो है एक कोड बनाना चाहिए। मैकाले ने कानून की जानकारी प्राप्त करने के लिए संस्कृत, अरबी और फारसी के शिक्षालयों पर धन व्यय करना मूर्खता माना है। जो अब एक लाख रुपए वाली बात हुई थी, उसने क्लियरली बोला कि अगर हम अरबी, फारसी और संस्कृत के जैसे साहित्य के लिए अगर एक लाख रुपए खर्चा करेंगे तो एक मूर्खता है, वो बेवकूफी है। उसने ये बात बोला और उन सबको बंद कर देने की सिफारिश करते हुए संस्कृत, अरबी, फारसी में लिखे गए कानून की अंग्रेजी में संहिता बनवाने की राय दी। जो कानून लिखा हुआ था उसको जो है इंग्लिश में बनाने की जो है सलाह दी और एक लाख रुपए खर्चा जो है इस पे करने की बिल्कुल बंद मना कर दिया कि ये नहीं करना चाहिए। धर्म के संबंध में विचार, मैकाले ने धर्म के संबंध में विचार व्यक्त किया और वह कठोर धार्मिक निरपेक्षता का पक्षपाती होने के कारण भारतीयों के धर्म में किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करना चाहता था। तो इस तरह से जो है उसने अपना पूरी तरीके से आ, बोल सकते हो मैकाले ने मिनट अपना macaulays minute में ये सारी चीजें बोली। देखो इसमें हाईलाइटेड पॉइंट तीन चार है जो कि अगर आप बाय the way अगर आप एग्जाम में भूल जाओ तो क्या करो, तो इंग्लिश का गुणगान किया था एकदम याद रखना। इंडियन लिटरेचर को जिसमें अरबी, फारसी, संस्कृत संस्कृत के साहित्य आते हैं उसको बहुत इंसल्ट किया था। इंडियन विद्वानों को इंसल्ट किया था। आ, फिर उसके बाद से इंग्लिश का इंग्लिश के बारे में ये बोला था आगे जाकर कि ये फ्यूचर का लैंग्वेज है जो आगे जाकर के जो है बनेगा। फिर एक लाख रुपए वाले में बात हुआ कि इस पे खर्च नहीं करना चाहिए, आ, मतलब कि जो इंडियन साहित्य है उस पर बिल्कुल भी एक लाख रुपए खर्च नहीं होने चाहिए। तो ये पांच छह पॉइंट याद रखना तो पूरा लिख लोगे। यही है macaulays minute में, पूरी तरीके से समझ लो कि उसने पक्षपात किया, उसको एक फेयर डिसीजन लेने के लिए बोला गया, लेकिन उसने ना लेकर के ब्रिटिशर्स के पक्ष में ही सोचा, क्योंकि वो जानता था कि एक्चुअली में ये रूल क्यों बनवाया जा रहा है। ये रूल सिर्फ उसके लिए नहीं, पूरी कंपनी के लिए बनवाया जा रहा था जिससे उनका खर्च जो है वो कम हो जाए। तो ये चीजें हुई। फिर लास्ट में आपको कंक्लूजन लिखना है। ये मैं हमेशा बोलती हूँ, कभी भी एग्जाम में आंसर लिखो तो लास्ट में कंक्लूजन, निष्कर्ष जरूर लिखना और ये अपने लैंग्वेज में लिखना। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, उक्त विवरण से हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि, तो आप इस तरह से लिखोगे।
कि उपयुक्त निष्कर्ष या उपयुक्त कथनों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि मैकाले ने अपने विवरण पत्र में दृढ़तापूर्वक अंग्रेजी भाषा के माध्यम से पाश्चात्य साहित्य और विज्ञान की शिक्षा पर बल दिया। जो भी आपको जो सही लगेगा वो लिख देना, ठीक है। लेकिन निष्कर्ष जरूर लिखना कि निष्कर्ष पे एज अ बीएड टीचर हमारा राइट है कि अगर आप निष्कर्ष नहीं लिखोगे हम आपका दो नंबर काट लेंगे, चाहे आप कितना ही बेस्ट क्यों ना लिखे हो, तो ये बात याद रखना। नेक्स्ट है कि भारतीय शिक्षा के इतिहास में मैकाले का स्थान क्या है। तो एक्चुअली में ये भी बोला जाता है कि इंग्लिश को क्योंकि इसने एक बेस दिया था, एक जड़ दिया था, तो जिसकी वजह से कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम जो है इम्प्रूव ही हुआ था, तो ये इसको इसका स्थान जो है इस तरह से माना जाता है। भारतीय शिक्षा को मैकाले की देन बोला जाता है, gift of Macaulay is in Indian education. कभी कभी ये भी क्वेश्चन आता है, ये मिक्स करके ही आएगा, तो लास्ट में आपको दो से तीन लाइन जो है वो ऐड कर देना है बस, और कुछ नहीं। तो ये सारा आप लोगों का है, नीचे में आपको इंग्लिश में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब आप लोग के जो क्वेश्चंस थे वो मैं लेते चलूँ। Good evening everyone. PDF के लिए मैंने जैसे आप लोगों को बताया है कि ये जो है मैं कंबाइंड नोट्स रेडी कर रही हूँ ये पेड क्लास वाले स्टूडेंट के लिए, तो इसको देने में मुझे प्रॉब्लम है क्योंकि ये सभी एक साथ कंबाइंड है, तो उसमें से मैं निकाल करके आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ तो प्रॉब्लम हो जाएगा, उन लोगों के साथ अनफेयर हो जाएगा, ठीक है। अदरवाइज आपको मैं इतना दिखा दे रही हूँ तो आप बना सकते हो, इसमें थोड़ा सा एफर्ट आप भी डाल सकते हो। Okay, good evening Kiran, Vijendra good evening, Mirza good evening, good evening Anita, बहुत लोग बाद में आए थे ना। Radhe Radhe Devesh, good evening Ajay, Shivani good evening. एक बार एक्चुअली मैं पढ़ाने लगती हूँ तो थोड़ा सा डिस्टर्ब ना हो इसलिए मैं ध्यान ही नहीं देती कमेंट पे। अब चलो अब क्वेश्चन करो जिनको जिनको जो क्वेश्चन पूछ रहे थे। कुछ क्वेश्चन नीतू का था, गवर्नमेंट में किससे बनेगा। अब ये क्या क्वेश्चन था नीतू, थोड़ा सा अच्छे से क्लियर करके आप बता दोगे तो अच्छा रहेगा। ओके, एक और चीज, जैसे कि अभी आप लोग फ़र्स्ट ईयर में हो, ठीक है, फ़र्स्ट ईयर से आप लोग अपना दो तीन चीज पे ध्यान देना। अभी से ध्यान दोगे तो आगे जाके आप लोग के लिए बर्डन नहीं बनेगा, एक बोझ टाइप का नहीं हो जाएगा। इसमें कुछ कुछ आप लोग को जो टॉपिक मिलेंगे ना वो आपको आके जाके सी टेट या टेट का एग्जाम, यूपी टेट दोगे या बी टेट जो भी दोगे या सी टेट दोगे, उसमें वो जो है चैप्टर आता ही आता है। तो उस चैप्टर को अच्छे से करते हुए जाना ताकि आगे आप लोग को बिल्कुल प्रॉब्लम ना हो। अभी आप अच्छे से पढ़ोगे आगे जा कर के आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। नहीं तो क्या होता है कि स्टूडेंट जो है बीएड में अब जैसे भी 80-90% लेकर आ जाते हैं और सी टेट क्रैक ही नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि वो पढ़ करके नहीं गए रहते, सिर्फ गेस्ट क्वेश्चन से जो जा करके आंसर दिए हुए रहते हैं। तो ऐसा नहीं करना, समझते हुए चलना, आगे प्रॉब्लम नहीं होगी, ईजिली सी टेट निकालोगे, ईजिली टेट क्रैक करोगे और फिर गवर्नमेंट जॉब ले लोगे। Thank you so much Devesh. चलिए, तो क्वेश्चन नहीं है अभी कोई। जब क्लास करते रहो तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोग के आ जाते हैं।
मैम फ़र्स्ट ईयर में एग्ज़ाम फॉर्म डालेंगे तो फीस कितनी लेंगे? अब कौन कौन सी यूनिवर्सिटी में बात कर रही हो, कौन सी यूनिवर्सिटी की बात कर रही हो दुर्गा, थोड़ा क्लियर करो। या फिर आप पेड क्लास की बात कर रही हो या फिर कॉलेज की बात कर रही हो। सब जगह का अलग अलग रहता है हर कॉलेज का, तो वो आपको कॉलेज से ही पता चलेगा अगर कॉलेज की बात कर रही हो तो। और पेड क्लास की बात है तो पेड क्लास हम लोग Awadh university B.Ed 1st year second year दोनों का साथ में स्टार्ट कर रहे हैं क्लास। तो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है तो आप लोग वो ले सकते हो। अगर आगरा यूनिवर्सिटी के लिए है तो आगरा यूनिवर्सिटी का सेकेंड ईयर, RMPSU का सेकेंड ईयर का स्टार्ट हुआ है अभी, और इसके बाद से हम आगे और भी क्लासेस देखेंगे जितना पेड क्लास हो सकता है। Thank you so much Anita, okay thank you so much everyone. फिर कल मिलेंगे, कल हम लोग करेंगे वुड डिस्पैच। अभी देखो एकदम एक लिंक बनाते चलेंगे। 1835 में इसने अपना दिया, उसी के बाद जो है हमारे भाई साहब एक और आ गए वुड, चार्ल्स वुड। उन्होंने क्या किया है इंग्लिश एजुकेशन को लेकर के, वो सारी चीज़ें हम कल समझेंगे। मैम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की क्लास नहीं होती? नहीं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की क्लास अभी नहीं स्टार्ट करी। अब देख लो हमारे इंडिया में इतनी यूनिवर्सिटीज़ है और सभी यूनिवर्सिटीज़ का सिलेबस ही अलग कर दिया है। एक जगह एक ही जैसा सिलेबस रखे तब तो कंबाइंड आपको क्लास ले लेकर जा जाया जा सकता है। अब इतनी यूनिवर्सिटीज़ का क्लास कैसे मैं अकेले ले सकती हूँ, प्रॉब्लम है थोड़ा सा। लेकिन सिलेबस सेम रखना चाहिए। ये एक बीएड है, आप जो भी पढ़ा रहे हो एक साथ करिकुलम बनाओ ना कि जिसका सेम जाए। मैंने कितनी बार गवर्नमेंट को मैसेज कर दिया है, सुनते नहीं है। मैम मेरा बीएससी मैथ्स से है तो कौन सा सब्जेक्ट रखूँ? बहुत अच्छा है नम्रता, मैथ्स का। मैथ्स एक ले लो और एक लैंग्वेज पेपर ले लो, इजी होता है। एक लैंग्वेज पेपर इजी भी हो जाता है और आपको जो है आगे जाके हेल्प भी कर देगा, और मैथ्स आपका रहेगा। मैथ्स में जो है कंपटीशन थोड़ा कम भी है आपका, हो जाएगा, इजीली हो जाएगा। आगरा यूनिवर्सिटी देखो सभी का मैं पेड क्लास का फीस सेम रखी हूँ, 1500 है, थ्री मंथ्स में आपका कोर्स कंप्लीट। अगर थ्री मंथ्स में कोर्स कंप्लीट नहीं होता है तो उसके बाद आपका फीस नहीं लगता है। और उसके बाद उसी बीच बीच में आप लोग का टेस्ट कंडक्ट होते रहता है, नोट्स बनाने को आपको बताया जाता है, जिनको नोट्स बनाने का टाइम है। अगर नोट्स बनाने का टाइम नहीं है तो इस तरह का नोट्स आप लोग को दिया जाता है, आपको बोला जाता है इसी से लर्न करो, तो इस तरह से करवाया जाता है। फिफ्टीन हंड्रेड है थ्री मंथ्स का, फिफ्टीन हंड्रेड। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का सिलेबस अभी मैं रखी नहीं, ऐसे नहीं डिस्कस कर सकती हूँ। ये कर सकती हूँ अन्या कि आपको जो है मैं टेलीग्राम पर दे दूँ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का, लेकिन डिस्कस करना थोड़ा सा अलग है सिलेबस वो। सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम ईयरली होगा, अभी तक तो यही पता चल रहा है, जो भी स्टूडेंट सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिए हैं उनको ईयरली ही बताया गया, सेमेस्टर नहीं बताया गया है। हम भी बस इसी की वजह से रुके हुए, अदरवाइज सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी का भी पेड क्लासेस स्टार्ट करना है।
मैं आपको टेलीग्राम पर आने दे दूंगी, आप इसमें टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो में दिया रहता है, वैसे catalyst Soni के नाम से आप सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। हाँ जी, अभी तक यही पता है प्रिया। अगर किसी को भी कंफर्म हो गया है, जैसे आप जाके कॉलेज में बात करोगे तो वो बताएगा ही ना कि सेमेस्टर है या ईयरली है, तो मुझे बताना, मैं जल्द से जल्द जो है सिद्धार्था यूनिवर्सिटी का भी क्लास स्टार्ट करूँगी। हाँ, टेलीग्राम पे आने मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। चलिए, सो thank you, कल चार बजे मिलते हैं फिर।